खूपोइल देखते हैं कि बैंकि करिंचर एक बहुत अच्छ अच्छ सपोर्ट पे है, एसको बहुत अक्छा सपोर्ट रहुक्त मैं बता दताहूं 29,184 का एक अच्छा support है इस stock को, sorry, इस index को bank nifty पे अगर आप देखें तो इसको यहां पे बहुत अच्छा support मिला हुआ है can see, this is a very strong support for the bank nifty so if bank nifty falls down below this level then definitely we can expect it to go to around let me see, okay, then yeah it will get a support at this level so if the bank nifty breaks below this level अगर यह bank nifty करेंट लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो हमको bank nifty करीब इस लेवल पे देखने को मिलेगा 26,594 है यह 28,594 के लेवल पे हमको bank nifty देखने को मिलेगा, if it breaks below okay, if it breaks below 29,197 लेवल ठीक है so currently जो एक बहुत अच्छा इसको support मिला हुआ है अगर यह support तो तो bank nifty जरूर नीचे की तरफ आएगा और जहां कि trend की बात करें तो trend definitely इसका negative है 5 moving average, 20 moving average, कोई भी moving average की हम बात करें तो यहां पे हमको इसमें अभी हमें नीचे ही गिरावट ही दिख रही है तो यहां से आप लोग क्या कर सकते हैं कि bank nifty का put option buy कर सकते हैं कल के लिए ठीक है या call option आप जो है sell कर सकते हैं दूसरी चीज यहां पे लेकिन आपको यह देखना पड़ेगा कि यहां से यह अगर retrace हुआ ठीक है क्योंकि एक अच्छा retracement level भी है मैं आपको दिखा देता हूँ कि कौन सा retracement level है यहां पे हमको bank nifty का तो यहां आप देख सकते हैं bank nifty को एक यह देखें यहां पे bank nifty को हमको देख सकता है कि bank nifty जो है अभी एक अच्छे 1.618 retracement level पे है ठीक है 29191 एक अच्छा level है इसके लिए तो इसको यह level definitely break करना पड़ेगा उसके बाद हम लोग इसमें एंटर कर सकते हैं ठीक है वरना यहां से अगर retracement लेता है तो definitely अपने 1.1414 के level पर जाएगा सो यह था bank nifty का analysis आप put option ले सकते हैं bank nifty में कल के लिए definitely bank nifty का नीचे जाने का चांस अच्छा है अगर यह level जो है इसका break करता है तो 1.618 का level break करता है तो bank nifty नीचे की तरफ रहेगा all right and it will go to around 28,594 okay so that's uh that's it for today all right